हमारे साथ बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता nalin kohli साहब। सर, कांग्रेस पार्टी ने एक बड़ा आरोप लगाया है, वो ये कह रहे हैं कि उनकी लड़ाई असुरी शक्ति के खिलाफ है। साथ ही साथ वो ये भी कह रहे हैं कि उनके सारे अकाउंट्स को फ्रीज कर दिया गया है। बीजेपी नहीं चाहती कि कांग्रेस चुनाव लड़ सके लोकसभा का।
कांग्रेस पार्टी इस स्थिति में क्यों है, ये पहला सवाल है ना। इस स्थिति में कांग्रेस पार्टी आज इसलिए है क्योंकि चार पांच साल पहले जब आयकर विभाग ने, इनकम टैक्स ने नोटिस भेजा था तो उन्होंने जवाब नहीं दिया। उन्होंने सोचा भाई हम तो कांग्रेस पार्टी क्यों जवाब देंगे। पांच साल बाद उसी आयकर विभाग ने जब अकाउंट बंद कर दिया तो आज चिल्ला रहे बीजेपी की गलती है। क्यों? कोर्ट गए या नहीं गए? कोर्ट से राहत क्यों नहीं मिली? क्योंकि गलती उनकी है। भाई जब नोटिस आया, नोटिस का जवाब देना चाहिए था। किसने कहा कि कांग्रेस पार्टी के जो, जो भी लोग हैं, पदाधिकारी हैं, वो क्यों नहीं नोटिस का जवाब दिए? माननीय हाईकोर्ट के सामने में विषय है, उन्होंने भी कहा कि तुम्हारा, तुम्हारी गलती है। अब इसके लिए घुमाकर आप कहोगे बीजेपी का दोष है, तो क्या कांग्रेस चाहती है कि देश में आयकर विभाग जो है पूरे देश के लिए एक प्रकार से काम करे, लेकिन कांग्रेस पार्टी के लिए अलग प्रकार से काम करे, क्योंकि हम कांग्रेस पार्टी हैं या हम नेहरू गांधी परिवार से? क्या ऐसा हो सकता है?
वो ये कह रहे हैं लोकतंत्र खतरे में है, ये जो हो रहा है ये क्रिमिनल एक्ट है कांग्रेस पार्टी के खिलाफ। वो ये भी कह रहे हैं कि उनके पास ये इतने पैसे तक नहीं है कि वो एक जगह से दूसरी जगह तक जा सके, रेलवे टिकट्स बुक करने के लिए पैसे तक नहीं कांग्रेस।
इससे स्पष्ट हो जाता है कि कांग्रेस पार्टी जानती है कि जनता ने मोदी जी को आशीर्वाद देने का पूर्ण रूप से मन बना दिया है। अब जब कांग्रेस पार्टी को दिख रहा है कि राहुल गांधी जी का नेतृत्व सफल नहीं हो रहा है, जनता उनके साथ नहीं जुड़ रही है, हारना तय है, जब अलग-अलग पार्टियां उनको नजरअंदाज कर रही है, जैसे तृणमूल कांग्रेस ने एक किनारे करके फेंक दिया कांग्रेस पार्टी को, जैसे वायनाड ने वामपंथी दल ने कैंडिडेट खड़ा कर दिया राहुल गांधी जी के खिलाफ, तो अब कांग्रेस पार्टी को दिख रहा है भाई हम हार सकते हैं, हारेंगे, बुरी तरह हारेंगे, शायद पिछली बार से कम सीटें आएंगी, वो तो ममता बनर्जी ने भी कहा था। तो अब जब हमारी सीटें घटेंगी तो हम आयकर विभाग पे और मोदी सरकार पे अपना दोष दे देते हैं, और फिर इसमें कहते हैं हम असुर शक्तियों से लड़ रहे हैं। कमाल की बात है। दो दिन पहले राहुल गांधी जी कहते हैं भाई हिंदू धर्म में एक शक्ति है, उस शक्ति से हम लड़ना चाहते हैं। सबने कहा ये किस प्रकार की भाषा है, पर इस प्रकार की टिप्पणी, और फिर आज असुर शक्ति, तो असुर शक्ति का मतलब क्या हुआ कि कौन चुनता है सरकार? जनता जनार्दन वोट देती है। तो कांग्रेस मानती है कि देश की जनता असुरों को चुन रही है, जनता पे भी विश्वास नहीं और कांग्रेस पार्टी जीतना चाहती है। अद्भुत बात कर रही है कांग्रेस पार्टी।
तो कांग्रेस के आरोपों पर बीजेपी का ये कहना है कि लोकसभा चुनाव से ठीक पहले कांग्रेस अब अपनी जमीन खो रही है, इसलिए ये निराधार आरोप लगाए जा रहे हैं। कैमरामैन अभिषेक साथ में पीयूष मिश्रा, दिल्ली, aaj tak.